जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, गुरु शनि का एक बेहद शुभ संयोग बन रहा है जो कि धनतेरस से पहले होने वाला है और इस सब शुभ संयोग का जो प्रभाव है वो तुला राशि के लोगों के लिए बेहद लाभदायक होगा। तो आज की इस वीडियो में हम इसी संयोग के बारे में बात करेंगे, इस योग के बारे में बात करेंगे कि वो कौन सा योग है, कौन सा संयोग है और आपके लिए किस तरह से वो लाभदायक होगा, क्या कार्य आपको करने चाहिए, किन किन कार्यों से आपको लाभ होगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर दें। इससे क्या होगा, हमारी वीडियो जब भी आएगी तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सकेगी। धनतेरस और दिवाली का पर्व ये सबसे सिद्ध दिन माने जाते हैं और इस दिन जब योग बनते हैं या नक्षत्रों की स्थिति होती है तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। लेकिन इस बार दीपावली और धनतेरस इन दो त्योहारों से पहले ही कुछ ऐसे संयोग बन रहे हैं जो इतने ही सर्वश्रेष्ठ दिन साबित होने वाले हैं जैसे कि ये दिन होते हैं। हिंदू धर्म में किसी भी नए कार्य की शुरुआत करना हो या फिर किसी भी शुभ चीज़ के लिए खरीदारी करनी हो तो उसके लिए शुभ मुहूर्त ज़रूर देखा जाता है, क्योंकि शुभ मुहूर्त में जब हम किसी चीज़ की खरीदारी करते हैं या किसी नए कार्य का शुभारंभ करते हैं, व्यापार की शुरुआत करते हैं, नई दुकानदारी शुरू करते हैं, तो उसमें सफलता ज़रूर मिलती है। इसीलिए शुभ मुहूर्त ज़रूर देखा जाता है। उसी तरह से त्योहारों का भी विशेष महत्व होता है और इन कुछ त्यौहार ऐसे होते हैं जिनमें नई चीज़ों की खरीदारी ज़रूर की जाती है या नए कार्य की शुरुआत की जाती है। ये त्यौहार जैसे नवरात्रि में नए या शुभ कार्य किए जाते हैं, दशहरा हो गया, धनतेरस हो गया और दीपावली हो गया। इन त्योहारों में बढ़ चढ़कर बाज़ारों से खरीदारी करते हैं और इस वर्ष तो 28 अक्टूबर के दिन एक ऐसा संयोग है जो धनतेरस और दिवाली से पहले ही खरीदारी का महाशुभ मुहूर्त बना रहा है। 28 अक्टूबर को गुरु पुष्य नक्षत्र का संयोग बनने जा रहा है। गुरु पुष्य नक्षत्र सभी नक्षत्रों में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। धनतेरस और दीपावली के दिन भी शुभ योग बने हुए हैं, लेकिन उससे पहले जो ये 28 अक्टूबर का दिन है ये इन योगों में सबसे अधिक सर्वश्रेष्ठ है। जो धनतेरस पर योग बनेगा उससे भी अधिक महत्वपूर्ण और उससे भी अधिक शुभ योग 28 अक्टूबर के दिन बनने वाला है। ज्योतिष शास्त्र में 27 नक्षत्र होते हैं और 27 में से कुछ नक्षत्र बहुत ही शुभ माने जाते हैं, विशेष फल देने वाले माने जाते हैं, जिनमें से एक होता है गुरु पुष्य नक्षत्र जो बेहद खास होता है। गुरु पुष्य और रवि पुष्य नक्षत्र ये बेहद खास होते हैं और 28 अक्टूबर के दिन पूरी रात और पूरा दिन ये नक्षत्र रहेगा, क्योंकि ये गुरुवार का दिन है, इसीलिए इस पुष्य नक्षत्र का नाम हुआ गुरु।
और ऐसा शुभ संयोग साल में एक बार बनता है या दो बार ही बनता है। एक गुरु पुष्य नक्षत्र आ चुका है और एक अब ये 2021 का ये दूसरा जो नक्षत्र है गुरु पुष्य, ये 28 अक्टूबर को है। इसके अलावा भी कुछ ऐसे योग इस दिन बन रहे हैं जो इस दिन के लिए महत्वपूर्ण है। एक तो पूरा दिन सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा इस दिन, रवि योग भी इस दिन बनेगा और अमृत सिद्धि योग भी बनेगा। अब एक दिन में जब इतने योग बनेंगे तो आप सोच सकते हैं इस दिन आप किन किन कार्यों की शुरुआत कर सकते हैं या जो कार्य आप करेंगे उनमें कितनी बरकत हो सकती है। इसके अलावा 677 वर्ष के बाद गुरु पुष्य योग में शनि और गुरु दोनों एक ही राशि, शनि की राशि में विराजमान है और ऐसी स्थिति में दोनों मार्गी में, मार्गी भी हैं, दोनों ही ग्रह मार्गी हैं। शनि जहां कर्म के देवता हैं और गुरु आर्थिक स्थिति के हैं, दोनों का एक राशि में होना इस ऐसा शुभ संयोग खरीदारी करने के लिए, निवेश करने के लिए एक महामुहूर्त के रूप में साबित होगा। गुरु पुष्य नक्षत्र के स्वामी भी शनिदेव ही हैं। अब शनिदेव का नक्षत्र है और शनिदेव मार्गी हैं और धन के स्वामी के साथ बैठे हैं, तो ऐसे में खरीदारी करने का एक विशेष मौका है। और कैसी कैसी चीज़ों में आप लाभ इस दौरान पा सकते हैं, क्या क्या कार्य आप कर सकते हैं। इस शुभ मुहूर्त में आप खरीदारी भी किसी चीज़ की भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप ज़मीन में इन्वेस्टमेंट करना, ज़मीन का सौदा करना, भवन, सोना, चांदी या शेयर मार्केट में भी निवेश कर सकते हैं। या फिर आप इस दौरान जो भी आप अपने आप इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदना चाहते थे या फिर आप कुछ घर से जुड़ी हुई कुछ भी चीज़ खरीदना चाहते हैं, नई दुकानदारी ही शुरू करना चाहते हैं, कोई पॉलिसी ही करना चाहते थे, तो इस नक्षत्र में आप करें। गुरु और शनि में मित्रता भाव है, दोनों का प्रभाव बहुत ही शुभ होगा। एक तो आपके कर्म को देखेगा, एक तो आपके कार्यक्षेत्र पर नजर रखेगा और दूसरा आपके लाभ पर, आपके धन पर नजर रखेगा, धन की स्थिति को मजबूत करेगा। तो खरीदारी करने के लिए तो शुभ है ही, बाकी कार्यों के लिए भी शुभ है। अगर इस शुभ मुहूर्त में आप अपनी किसी कार्य की शुरुआत करते हैं, नया स्टार्टअप करते हैं, तो उसमें सफलता मिलने के सबसे ज़्यादा चांसेस होंगे। जल्दी ही आप सफलता की तरफ आगे बढ़ेंगे। तो इस योग को ऐसे ही ना जाने दें, इस योग का पूरा फायदा आप उठा सकते हैं। अब ये जो दिन होगा 28 अक्टूबर का दिन, ये तो पूरा दिन तो ये बनेगा ही बनेगा, लेकिन इससे अगला दिन भी बहुत अच्छा है और इस दिन से ही आपके लिए शुभ स्थितियों का निर्माण भी हो रहा है। तुला राशि के जातक, तुला राशि के लोगों के लिए चौथे भाव में बैठे हैं। चौथा भाव माता का भाव है, सुख सुख का भाव है। चौथे भाव में ये दो ग्रह हैं और जो योग हैं इनका भी प्रभाव है। अब यहाँ माता की तरफ से भी आपको कुछ ऐसी स्थितियां निर्मित होंगी कि लाभ की प्राप्ति हो सकती है। माता पक्ष से लाभ का योग बन रहा है।
माता को अगर सेहत संबंधी परेशानी थी तो वो सेहत संबंधी परेशानी भी अब इस योग में दूर होती हुई दिखाई देगी। संतान की तरफ से कुछ अच्छी खबरें आपको मिल सकती हैं। अगर आपकी संतान करियर से जुड़ी है या अपने करियर की शुरुआत करने वाली है तो इस दिन लक्ष्मी माँ की पूजा अर्चना करना उनके लिए बहुत लाभदायक होगा। तुला राशि के स्वामी हैं शुक्रदेव और शुक्रदेव माँ लक्ष्मी के उपासक हैं और ये जो योग हैं ये माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही उत्तम है। हर कोई माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहता है, तो इस दिन माँ लक्ष्मी की उपासना करें, साथ में भगवान विष्णु की भी उपासना करें क्योंकि गुरुवार का दिन होगा। और इस योग में माँ लक्ष्मी को एक कमल का पुष्प जरूर अर्पित करें। कमल के पुष्प से माँ लक्ष्मी बहुत जल्दी प्रसन्न होती हैं। विधि विधान से पूजा पाठ करेंगे तो उनका आशीर्वाद आपके ऊपर ज़रूर बनेगा और आपकी राशि के स्वामी भी मजबूत होंगे। जब राशि स्वामी मजबूत होते हैं तो उनका जो प्रभाव है वो और अच्छा हो जाता है। और 30 अक्टूबर को वो राशि भी बदलने वाले हैं। 30 अक्टूबर को शुक्र धनु राशि गुरु की राशि में भी बैठने वाले हैं, तो स्थितियां वैसे भी परिवर्तित होने वाली हैं। इसीलिए ये उपाय करना आपके लिए बेहद उत्तम रहेगा। ये दिन किसी नए रिश्ते की शुरुआत करने के लिए भी अच्छा है। कोई रिश्ता पक्का आपका हो सकता है, विवाह संबंधी बातें हो सकती हैं, तो उनके लिए भी ये दिन बेहद शुभ रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके।